फ्रेंड्स, भारत के 1.4 बिलियन लोगों की प्रियोरिटीज और एस्पिरेशन्स, हुमन सेंट्रिक डेवलोप्मेंट पर उनकी आस्था, इंक्लुजिविटी और इक्विलिटी का हमारा कमित्मेंट, विश्व सम्रुद्धी और विश्व के विकास का बहुत बड़ा आधार है, आज भारत दुनिया की फिप्थ लार्जेस्ट एकॉनमी है, बस साल पहले भारत इलेवन्थ पर था, आज दुनिया की हर प्रमुग्रेटिंग एजन्सी का अनुमान है, कि भारत अगले कुछ वर्षों में दुनिया की टॉप थ्री एकॉनमी में जाएगा, दुनिया के लोग जो एनालिसिस करना है, करते रहें, मेरी गारंटी है, हो जाएगा, एक ऐसे समय में, जब विश्व अनेक अनिश्चित्ताओं से घिरा हुआ है, तब भारत दुनिया में विश्व टी एक नई कीरण बन करके उभरा है, भारत की प्राथ्विक्ता हैं, बिल्कुल स्पस्ट है, आज भारत की प्राथ्विक्ता हैं, Sustainable Industry, Infrastructure and Manufacturing, आज भारत की प्राथ्विक्ता हैं, New Age Skills, Futuristic Technology, AI and Innovation, आज भारत की प्राथ्विक्ता हैं, Green Hydrogen, Renewable Energy, Semiconductors, इसका पूरा Ecosystem, इसकी एक जलधम, Vibrant Gujarat Global Trade Show में भी देख सकते, और मेरा तो आग रहे हैं, कि Troid Show जुरूर देखे, गुजरात के भी स्कूल कॉलेज के विद्धारती जुरूर जाएं, कल दिन में मैंने इस एक्सलेंची न्यूसी और इस एक्सलेंची रामस होड़ताई जी के साथ, इस ट्रेट शो में काफी समय गुजा रहा है, इस ट्रेट शो में कम्पनियों ने वर्ल क्लास स्टेट अफ द आर्ट टेक्नोलोजी से बने प्रोड़क्स का निदर्शन किया है, इमोबिलिटी, स्टार्ट अप्स, ब्लू एकोनमी, ग्रीन एनर्जी और स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्तर जैसे ट्रेड शो में एक प्रकार से च्छाय हुई है, यह जितने भी सकत हैं, इन्वें, इन्वेस्ट्मेंट के लिए आपके पास लगातार नए अउसर बन रहे हैं,